नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज best seller seven secrets of the goddess का हिंदी अनुवाद। देवी के सात रहस्य, जिसके लेखक हैं देवदत्त पट्टनायक। इसके तीसरे और अंतिम अंश को संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। पुराणों में हमें लक्ष्मी की बड़ी बहन ज्येष्ठा के बारे में पता चलता है, जिसे अलक्ष्मी के नाम से भी जाना जाता है और जो हमेशा उसके साथ रहती है। वह यानी अलक्ष्मी कलह की देवी है। यही कारण है कि लक्ष्मी की संपन्नता के साथ कभी सुख शांति की संगत नहीं होती। घर में शांति के लिए शिव या विष्णु को खोजकर उनका आह्वान करना चाहिए। जब लक्ष्मी के साथ शिव या विष्णु रहते हैं, तब लक्ष्मी के साथ अलक्ष्मी नहीं आती और तब समृद्धि के साथ लड़ाई झगड़े नहीं आते। सरस्वती का रहस्य। कल्पना से मस्तिष्क विस्तृत या संकुचित हो सकते हैं। पुराणों में सरस्वती ब्रह्मा की पहली सृष्टि, यहाँ तक कि ब्रह्मा द्वारा रची गई पहली स्त्री बताई गई हैं। ब्रह्मा उस पर मोहित हो जाते हैं। ऐसे सगोत्रीय व्यभिचार पर भ्रिकुटियाँ तन जाती हैं और रुद्र, शिव, जो त्याग तपस्या को साकार करते हैं, या तो ब्रह्मा का सिर काट देते हैं या बस उन्हें आकाश में जड़ देते हैं ताकि ब्रह्मा सरस्वती का पीछा न कर सकें। वैष्णव साहित्य में लक्ष्मी भोग पत्नी बन जाती हैं, जो आनंद से फांसती हैं, और सरस्वती मोक्ष पत्नी बन जाती हैं, जो ज्ञान द्वारा मुक्त करती हैं।
लक्ष्मी मन मर्ज़ी से आती जाती हैं, मगर उसे शक्ति और छल से बांधा जा सकता है। परंतु सरस्वती भारी प्रयास के बाद ही आती हैं, मगर एक बार आने पर वह जाती नहीं। एक लोक कथा में अपनी दोनों पत्नियों की कलह से तंग आकर विष्णु उन्हें अलग अलग कर देते हैं। सरस्वती को अपनी जीभ पर रखकर वे लक्ष्मी को अपने हृदय अथवा पैर में रख लेते हैं। इस तरह वे दोनों का सर्वोत्तम प्राप्त करते हैं। सातवां, विट्ठई का रहस्य। स्नेह सीमाएँ मिटाता है। विष्णु की तरह विट्ठल के कर्णफूल मछली के आकार के हैं। जीवित रहने के लिए मछली को चलते रहना पड़ता है और इस तरह ये कर्णफूल सांसारिक जीवन इंगित करते हैं, जहाँ सबको गतिशील रहना पड़ता है, क्योंकि कुछ भी स्थिर और स्थायी नहीं रहता। विट्ठल का मतलब है जो ईंट यानी विट पर खड़ा है। तेरहवीं सदी में महाराष्ट्र के युवा संत ज्ञानेश्वर ने उस जमाने के हिसाब से एक क्रांतिकारी काम किया। उन्होंने स्थानीय भाषा महाराष्ट्रीय प्राकृत यानी पुरानी मराठी भाषा में संस्कृत की भगवत गीता का अनुवाद कर दिया, लेकिन एक अंतर के साथ। भगवत गीता के कृष्ण जहाँ वीर पौरुष संपन्न योद्धा सारथी हैं, वहीं ज्ञानेश्वर की ज्ञानेश्वरी में कृष्ण विट्ठई या माता विट्ठल हैं। विट्ठल जिनका मंदिर पंढरपुर में है, महाराष्ट्र में कृष्ण का लोकप्रिय नाम है। संत ज्ञानेश्वर ने उन्हें स्त्री रूप में देखा। उनके लिए कृष्ण वह स्नेहशील गाय थे जो खोए हुए और डरे अर्जुन को अपने ज्ञान के दूध से सांत्वना देते हैं।
ईश्वर के बिना देवी का अस्तित्व संभव है, लेकिन वह कभी लक्षित नहीं होती, क्योंकि जब ईश्वर नहीं है तो मस्तिष्क भी नहीं है। इस तरह से वे प्रकृति, पुरुष एक दूसरे पर निर्भर हैं। शिव का अर्धनारीश्वर रूप ईश्वर और देवी की बराबरी का संकेत तो देता है, पर ऐसा है नहीं। यह अर्ध स्त्री वाला रूप साफ साफ शिव ही का रूप है। देवी का ऐसा ही कोई अर्ध पुरुष वाला रूप नहीं है। यह तभी समझ में आता है जब हम मस्तिष्क और प्रकृति के रूप में ईश्वर और देवी के प्रतीकात्मक अर्थ को समझने लगते हैं। प्रकृति के बिना मस्तिष्क का अस्तित्व संभव नहीं है, लेकिन मस्तिष्क के बिना भी प्रकृति का अस्तित्व हो सकता है। पुराण इस बात को भी दोहराते हैं कि सभी पुरुष देवताओं का सार स्त्रैण होता है, लेकिन इसका उलट सच नहीं है। इस तरह जब एक असुर आक्रमण करता है और देवता भागकर ब्रह्मा के पास जाते हैं, फिर विष्णु के पास और फिर शिव के पास, तो उन्हें अपनी आंतरिक शक्ति को मुक्त करने की सलाह दी जाती है। यह शक्ति स्त्री रूप में बाहर आती है। इंद्र से इंद्राणी, विष्णु से वैष्णवी, वराह से वाराही, कुमार से कुमारी और विनायक से विनायकी। ये सभी मातृकाएँ बन जाती हैं, जो मिलकर असुरों का नाश करती हैं। वे एक दूसरे से मिलकर दुर्गा भी बनती हैं। सभी देवताओं की परम रक्षक पुरुष नायकों का अनुकरण करते हुए दुर्गा युद्ध कर सकती हैं, लेकिन किसी भी समय वह पुरुष नहीं बनती। धन्यवाद, नमस्कार। मैं संजीव कुमार।